वित्रो नमसकार सुरीला मिजिकल में आपका स्वागत है आज आप लोगों के लिए एक और इंटीक हार्मोयम लेकर उपस्तित हूँ और इंटीक जब मैं बोल ला हूँ तो इसका आशा यही है कि इस हार्मोनियम के ओमर कम से कम साट साल अवश्य होगी और वो चीज़ें आप यहां कीज का पोर्शन देख करके आप समझ सकते हैं यह तीन सब तक का हार्मोनियम है और इसकी कारीगरी और बनावट आप देखिए तो चबियों के उपर जो सिलुलाइट लगा है उस पर भी इन्होंने कटिंग कर रखी है यहां पर भी और यहां पर भी जो एड़स्टर श्क्रू है उसके ऊपर भी यह चीज़ें आम तोर पर All& Company के जो Scale Changer हार्मोनियम साते हैं प्रीमियम क्волिटी के उन में यह चीज़ें होती है जह अच्छी गुणवत्ता के जो हार्मोनियम तैयार की जाते थे पहले उनमें ये चीज़ें आती थी तो इतना बारीकी से ध्यान दे कर एक एक चीज़ पर इस harmonium को बनाया गया रहा होगा तो ये harmonium है इसमें ये सामने के stoppers हैं और keys आप देखेंगे इनके तो इतना पुराना harmonium होने के बाओ जो सारी keys जो है जो है वो सेम है तो एक दो जगे अड्जेस्टर स्कूरूग से आमने इसको अड्जस्स किया था लेकिन ये पूरी तरह से aligned है properly और बहुत अच्छा काम कर रही है तो ये इसकी keys हो गई side से दिखाएं तो ये है इसका side का हिस्सा और यहां आप देखिए तो इसका जो polish है polish की जो चमक है वो अभी भी बरकरार है पीछे के तरफ आप देखेंगे तो ये इसका valve है और valve की बनावट भी विल्कुल antique है पहले के जमाने में जैसे आती थी प्रोपर उस तरह का इसका design है और यह है इसका दूसरी तरफ का हिस्सा अब आई आप लोगों को पहले इसकी read दिखा देते हैं इसके बाद फिर इसकी आवाज सुनाएगे यह आप देखिए तो यहां पर read का नाम लिखा हुआ है और यह पुरानी और original जीवनलाल कांजी मिस्त्री पालिटाना read है और reads की condition जो है वह बहुत अच्छी है reads में रस्टिंग नामात्र की भी नहीं है reads जदे घिसी नहीं है और बहुत अच्छी स्थिती में है इसमें नाम यहां पर लिखा हुआ मिल जाएगा आपको और उसके अलावा यहां पर लिखा हुआ मिल जाएगा यह देखिए यहां जीवन लाल कांजी मिस्त्री पालिटाना मेल की लाइन आप देखिए तो मेल की लाइन में यहां पर लिखा हुआ है इसका नाम आप देख सकते हैं और इसको पूरा दिखा दीजिए रीट्स की चमक अभी भी बनी हुई है जो ओरिजिनल चमक थी इसकी नीचे इसका एयर चैंबर तो यह इसकी फिस्कल करनिशन हो गए अब मैं मित्रों आपको इसकी आवाज सुनाओं उससे पहले एक बात आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ कि कुछ समय पहले मैंने एक हार्मोनियम का वीडियो पोस्ट किया था जो था मेलोडी कमपनी का और उसकी बाड़ी जो है वो तूटी हुई थी लेकिन आप लोगों ने उसकी आवाज बहुत पसंद की थी तो मैं आपको बता दूँ कि ये हार्मोनियम भी बिल्कुल सेम उसी तरह से बनाया गया है इसकी कीज की बनावट इसकी बॉड़ी की बनावट और यहां तक की इसके अंदर रीड़ बोर्ड और रीड़ बोर्ड के जो पेज तक लगे हुए है उन तक भी की भी बनावट और उनकी पोजिशनिंग जो है वो सेम ऐसी है तो शायद आप लोग रिलेट कर पाएं तो इसलिए हमने यह बात आप लोगों को याद दिलाई है तो आईए अब आप लोगों को हम इसकी आवाज सुनाते हैं और चुकि मैंने उस मेलोडी के पुराने हार्मोनियम की आप लोगों को याद दिलाई है तो मैंने जो ट्यून उस हार्मोनियम पे प्ले की थी सेम वही ट्यून मैं इस पर भी प्ले करके सुनाता हूँ आईए आईए कर दो कर दो कर दो करें आई है कर दो कर दो कर देता है के दिखा देते हैं हूं अब अगर आपनों को यह पसंद आता है और आप इसे खरीदना चाहते हैं, तो तरिप्या हमारे दिये गए WhatsApp नंबर पर सुन पर करें.